हिंदू मुस्लिम एक्ता की मिसाल शहीद अब्दुल्ला का उर्थ हुआ संपन रीवा के एस्पताल चौराहे के पास मुस्लिम हिंदू एक्ता और संप्रदाइक सद्भावना के प्रतीक हजरत शहीद अब्दुल्ला शाहर रह्मतुला अलेका उर्ष पाक सनिवार को बड़े ही धूमदाम से मनाया गिया यह परंपरा पिछले 200 सालों से निभाई जा रही है यहां पर मौदूद बाबा की 200 वर्ष जादा पुरानी मजार शरीफ मौदूद है जहां पर तीन दिवसी उर्ष का कारिकम काफी अर्थे से संचालिक किया जा रहा है रिवा के अस्पतार चो रहे के पास कला मंदिर के सामने हजरत शहीत अब्दूल्ला शायर रह्मतुल्ला अले का मजार शरीफ मौदूद है जहां पर हर धर्म के लोग पहुंसते हैं शनिवार को मुलक वा मिल्लक की सलामती अमन चैंग कायम होने तता तमाम किस्ट की आपतों से निजाद दिलाने तता आपसी भायचारा कायम करने की दुआओं के साथ पूरे एहतराम वा अकीदत के साथ तीन दिवसी उर्ष बड़े ही धूमदाम से संपन हुआ उर्ष कायजन एक तारीक में हुआ था जिसमें गुष्ट कुरान खानी से उर्ष की शुर्वात हुई और जायरिनों के लिए तीनों दिन लंगर का इंतजाम किया गया मरहूम शकूर खान के फोर्ट रोड इसके पुराने मकान से उर्ष के तीसरे दिन शाही संदल और चादर पेश की गई जो जुलूस के रूप में फोर्ट रोड होते हुए करामंदे पहुंकी हजरत सहीद अब्दुल्ला शाह की मजार पर इस चादर पोशी को करने के बाद तमाम लोगों ने मुल्क की हिपाज़त के लिए दूआ की आज बाबा सहीद अब्दुल्ला सार रहमतुल्ला अलाही पाक का सालाना उर्स मुबारक पाक है हर साल एक, दो और तीन जून को बड़ी सानों और सौकत से इस उर्स को मनाया जाता है हमारे बाबा का लगबग डेर से दो सौ साल पुराना इतिहास है और रीवा ही नहीं, रीवा सहर ही नहीं, रीवा जीला की कोने कोने से जाहरीन और बाबा से मुहबद करने वाले जाहरीन यहां आते हैं और अपना माथा टेकते हैं और अपनी मुरादों को मांगते हैं और ये आपको मैं बताऊं कि जो भी सच्चे मन से इस संद की, इस सूफी संद के दरवार में आता है और अकीदे के साथ जो भी दूआ मांगता है वो दूआ कुबूल होती है आज उर्स का तीसरा दिन है और इस एक तारिक, दो तारिक और तीन तारिक, तीनों तारिक बहुत महत्पूर होता है लेकिन इस उर्स में तीन तारिक का कुछ ज़्यादा ही महत्त होता है चुकि जाइनोनों को आना तो एक तारीक से चलो हो जाता है लेकिन तीन तारीक को कई ऐसी जगा है जहां पर से बाबा का साही संदल आता है और चादर पोसी होती है जैसे आज फोर्ड रोड इस्थित इसके स्कूल के पास मरहूम मुहम्मद सकूर खान साहब के घर से जो पुराने खादिम थे उनके घर से इस बार भी बहुत सानो सौकत के साथ संदल आया और चबावा के सामने चादर पोसी हुई है जिसमें हजारों जाइरूनों ने हिस्सा लिया और अपनी दिल की मूराद मांगी उर्ष मुबारक में एक तारीक से लेके लगता तीन दिलों तक व्रहद रूप से बहुत बड़े रूप से भंडारे का आयोजन लंगर का आयोजन किया जाता है जिस आयोजन में केवल मुस्लिम समाज ही नहीं हमारे रिवा जीले की हिंदू समाज के लोग भी जो यहां से आस्था रखते हैं जिनकी मानता होती है जो मानता पूरी होती है वो दूर दूर से आते हैं और अपनी मानता मांगते हैं यहां पर जिसमें एक तारीक से लेके त हजारों हजारों लोग यहां पर हाजीर हैं कर दो में हैं झाल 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 झाल